तो क्या अब लोग गुंजन सिंह और पवन सिंह के रिश्ते के पीछे पड़ गए हैं? गुंजन सिंह ने ऐसा क्या कहा था? मंच पर आपके मुँह से ऐसा क्या निकल गया था जो नहीं निकलना चाहिए था? और वो ऐसी कौन सी बात थी जो प्रियांशु सिंह को इतनी बुरी लग गई कि भरी सभा में प्रियांशु सिंह को माइक पर आपको टोकना पड़ा, बोलना पड़ा? गुंजन सिंह ने कहा कि प्रियांशु सिंह ने मंच पर आके जो मुझे टोका, बोला, वो अपने विवेक, अपने बुद्धि से नहीं बोला था। प्रियांशु सिंह उम्र में कितने छोटे हैं ये आप सब जानते हैं और गुंजन सिंह से उनकी उम्र कितनी कम है ये भी आप सबको पता है। कुछ लोग हैं जो गुंजन सिंह और पवन सिंह के रिश्ते को नजर लगाना चाहते हैं, वो लोग नहीं चाहते हैं कि इन दोनों भाइयों का प्रेम बना रहे, इसलिए प्रियांशु सिंह को जानबूझकर मोहरा बनाया जा रहा है और प्रियांशु सिंह के दम पर खेला खेला जा रहा है। तो क्या अब लोग गुंजन सिंह और पवन सिंह के रिश्ते के पीछे पड़ गए हैं? तो क्या आप लोग चाहते हैं कि पवन सिंह और गुंजन सिंह के बीच जो भाईचारा वाला प्रेम है, जो भाई वाला संबंध है, वो खत्म हो जाए? क्या लोग चाहते हैं कि पवन सिंह और गुंजन सिंह के बीच दूरी पैदा हो जाए? ये सवाल हम इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि भोजपुरी सुपरस्टार, मगही के सुपरस्टार कहे जाने वाले गुंजन सिंह ने हाल ही में एक नया इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू के दौरान जब गुंजन सिंह से ये पूछा जाता है कि गुंजन जी, प्रियांशु सिंह ने भरी सभा में पवन सिंह के सामने आपसे माफी मांग ली, आपने भी उस माफी को स्वीकार कर लिया, यानी आपने भी प्रियांशु सिंह को कहीं ना कहीं माफ कर दिया, लेकिन अभी तक ये क्लियर नहीं हो पाया है कि माफी किस बात की मांगी गई। प्रियांशु सिंह ने आपको जो कुछ भी कहा वो आपको बुरी लगी, ये बात तो सब जाने, इसलिए प्रियांशु सिंह को भरी सभा में माफी मा, माफी मांगनी पड़ी। लेकिन कहीं ना कहीं आज भी लोगों के मन में ये सवाल है कि गुंजन सिंह ने ऐसा क्या कहा था, मंच पर आपके मुंह से ऐसा क्या निकल गया था जो नहीं निकलना चाहिए था, और वो ऐसी कौन सी बात थी जो प्रियांशु सिंह को इतनी बुरी लग गई कि भरी सभा में प्रियांशु सिंह को माइक पर आपको टोकना पड़ा, बोलना पड़ा और छोटा होकर भी आपको ये बताना पड़ा, ये समझाना पड़ा कि आपको मंच पर क्या बोलना चाहिए क्या नहीं। और यहाँ तक कि इतने छोटे उम्र के प्रियांशु सिंह आपको ये भी बताते हैं कि आप होने वाले भविष्य के सांसद हैं और एक सांसद के मुंह से ये सब शोभा नहीं देता। तो आज आप इस इंटरव्यू में बता ही दीजिए कि आखिर गुंजन सिंह ने मंच पर भरी सभा में प्रियांशु सिंह को ऐसा क्या बोल दिया था। गुंजन सिंह हंसते हुए कहते हैं कि अरे कुछ हुआ ही नहीं था, कोई बड़ा मुद्दा नहीं था, कोई बड़ा मैटर नहीं था, हुआ ये था कि हम लोग एक मंच साझा कर रहे थे और मेरे मुंह से प्रियांशु के लिए ये निकल गया कि अरे पागल, इधर उधर मत करो, कहीं भी एक जगह रहो। पहली बार गुंजन सिंह खुलकर कहते हैं कि मैंने प्रियांशु को ये कहा कि अगर किसी एक से प्यार किए हो, किसी एक से प्रेम किए हो तो उस प्रेम को निभाह दो, मतलब अगर किसी को तुम अपना माने हो तो उसके साथ पूरी जिंदगी गुजारने को सोचो, ये मत सोचो कि आज यहाँ, कल यहाँ, परसों कहीं और। अगर किसी का हाथ थामे हो तो उसके साथ जीवन बिताने का सपना देखो, उसको बीच मझधार में छोड़ो नहीं, वरना अगर इधर उधर करोगे तो हम तुमको बहुत मार मारेंगे। बस इतनी छोटी सी बात थी और इस बात के लिए प्रियांशु सिंह बाकायदा मंच पर गुंजन सिंह को टोकते हैं और उनको समझाते हैं कि भैया आपके मुंह से ये सारी बातें शोभा नहीं देती। गुंजन सिंह बड़े प्यार से कहते हैं कि अरे पगला, तुम मेरे छोटे भाई हो, तुमको हम अपने भाई की तरह मानते हैं, इसमें बुरा मानने वाली कौन सी बात है, तुम पे मेरा अधिकार है, हम तुमको अधिकार से ये बात बोले हैं, तुम बुरा मत मानो। लेकिन प्रियांशु सिंह कहते हैं कि भैया मैं बिल्कुल आपका भाई हूँ, लेकिन आप इतने बड़े सुपरस्टार हैं, आप होने वाले सांसद हैं और एक सांसद के मुखारविंद से इस तरीके की बातें शोभा नहीं देती हैं। खैर ये मैटर पूरा हो चुका है। तो आप सबको पता है कि प्रियांशु सिंह कैसे पवन सिंह के सामने मंच पर गुंजन सिंह से माफी मांगे थे। गुंजन सिंह ने माफ भी कर दिया। बाकायदा गुंजन सिंह अपने इंटरव्यू में बताते हैं कि वो बात बीत गई। प्रियांशु ने एक बार माफी नहीं मांगी है, जाने कई बार माफी मांगी है, कभी इंस्टा पर, कभी व्हाट्सएप पर, कभी फोन करके, कभी मैसेज के थ्रू उसने जाने कितनी बार माफी मांगी और मैंने भी छोटा भाई समझ के उसको माफ कर दिया। लेकिन आपको एक बात बता दें कि जो सवाल हमने शुरुआत में करा वो सवाल इसलिए भी करा क्योंकि गुंजन सिंह ने कहा कि प्रियांशु सिंह ने मंच पर आके जो मुझे टोका बोला वो अपने विवेक अपने बुद्धि से नहीं बोला था। प्रियांशु सिंह उम्र में कितने छोटे हैं ये आप सब जानते हैं और गुंजन सिंह से उनकी उम्र कितनी कम है ये भी आप सबको पता है। गुंजन सिंह के अनुसार प्रियांशु सिंह को मंच पर भड़काया गया था, चढ़ाया गया था और जब उनको चढ़ाया गया, भड़काया गया, उनको ये फील कराया गया कि गुंजन सिंह ने आपके बारे में बहुत बुरा बोला, गलत बोला, उनको नहीं बोलना चाहिए था, ये आपके निजी जिंदगी की बात थी, आपके पर्सनल लाइफ में कोई इंटरफेयर कैसे कर सकता है। जब गुंजन सिंह बताते हैं कि जब प्रियांशु सिंह को लगातार सारे लोग भड़काने लगते हैं तब उनका ब्रेन वॉश हो जाते हैं और उनको लगता है कि हमें गुंजन भैया को टोकना चाहिए, तो गुंजन सिंह को वो मंच पर भरी सभा में टोक देते हैं। लेकिन गुंजन सिंह ने इस बात को खुलकर कहा है कि प्रियांशु ने खुद ये बात एक्सेप्ट की है कि भैया हमको भड़का दिया गया था, मेरे दिमाग में आपके खिलाफ बातें भर दी गई थी, इसलिए मैं समझ नहीं पाया, अपना बुद्धि अपना विवेक लगा नहीं पाया और मुझे लगा कि आप मेरे पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर कर रहे हैं जो कि सही नहीं है, इसलिए मुझे आपको टोकना पड़ा। अब ये सब सुनने के बाद कहीं ना कहीं लग रहा है कि कुछ लोग हैं जो गुंजन सिंह और पवन सिंह के रिश्ते को नजर लगाना चाहते हैं, वो लोग नहीं चाहते हैं कि इन दोनों भाइयों का प्रेम बना रहे, इसलिए प्रियांशु सिंह को जानबूझकर मोहरा बनाया जा रहा है और प्रियांशु सिंह के दम पर खेला खेला जा रहा है ताकि गुंजन सिंह और पवन सिंह का रिश्ता समाप्त हो जाए। बाकी आप क्या राय रखते हैं, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं ऐसे ही किसी खास वीडियो के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।